चलिए आज बनाते हैं केले की स्वादिष्ट सब्जी। आप एक बार इस तरीके से kele ki sabji बनाकर खा लीजिएगा तो पुराने सारे तरीकों को भूल जाइएगा। बनाना काफ़ी आसान है, सभी को काफ़ी पसंद आएंगे। हमारी वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए केले की स्वादिष्ट सब्जी बनाना हम शुरू करते हैं। हमें कच्चा केला लेना है। ये वजन में 400 ग्राम केला है। इसे छील लेना है। इसे धोकर हमें कट करना है। बहुत ज़्यादा मोटा मोटा नहीं काटना है। अभी हमें एक बड़ा साइज़ का टमाटर लेना है, पाँच छः लहसुन के कलियाँ, आधा इंच अदरक, चार हरी मिर्च, इन सबको पीस लेना है। गैस पे चढ़ा देना है कढ़ाई को। इसमें डाल देना है तेल। मैं सरसों का तेल डाल रही हूँ। आप जो भी तेल खाते हैं उस तेल में इस सब्जी को बना सकते हैं। दो से तीन चम्मच जितना हमें तेल डालना है। तेल गर्म हो चुका है। अभी हमें इसमें कटे हुए केले को डाल देना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। थोड़े थोड़े देर में चलाते हुए इसे हमें भूनना है जब तक केले एकदम सॉफ्ट ना हो जाए। इसे भूनने में लगभग तीन से चार मिनट का समय लगेगा। इतने देर में केले एकदम सॉफ्ट हो जाते हैं, भुन जाते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं केले का जो कलर है वो चेंज हो चुके हैं, ये अच्छे से भून चुके हैं। केले एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इसे हमें कढ़ाई से निकाल लेना है और वापस हमें कढ़ाई में डाल देना है तीन से चार चम्मच सरसों का तेल। आधा छोटी चम्मच हमें डाल देना है जीरा। जीरा को ब्राउन होने देना है। जीरा ब्राउन हो चुका है। हमें इसमें डाल देना है एक सूखी लाल मिर्च। बहुत ज़्यादा इसमें खड़े मसाले ना डालें, इतना में ही ये बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनकर आपके तैयार होंगे। इसमें हमें डाल देना है एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। इसे हमें चला लेना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। थोड़े थोड़े देर में चलाते हुए हमें प्याज को हल्का ब्राउन होने तक भूनना है। एक बार इस तरीके से kele ki sabji ज़रूर बनाइएगा, सभी को काफ़ी पसंद आएंगे। तो अभी आप देख सकते हैं प्याज ब्राउन हो चुके हैं। गैस का फ्लेम लो कर लेना है और अभी हमें इसमें मसाले डाल लेना है। आधा छोटी चम्मच हमें इसमें डाल देना है हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर बहुत ही बढ़िया आ जाता है। एक छोटी चम्मच हमें डाल देना है धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर। इन सबको हमें चला लेना है। अगर आप हाई फ्लेम पे मसाले को डालिएगा तो मसाले जल सकते हैं। और अभी हमें तुरंत ही इसमें डाल देना है पीसे हुए प्यूरी को। टमाटर को डालते के साथ इसमें नमक डाल देना है। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। इसे हमें चला लेना है। मसाले को हमें धीमे धीमे हीट पर ही भूनना है। एक चम्मच हमें इसमें डाल देना है kasuri methi। इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है, इसे ज़रूर डालें।
आधा छोटी चम्मच हमें इसमें डाल देना है garam masala powder. अगर आप पसंद करते हो garam masala powder तो डालें, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। इसे हमें चला लेना है। मसाले को अच्छे से भून लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं मसाले से तेल सेपरेट हो चुके हैं, मसाले भून चुके हैं। अभी हमें इसमें भुने हुए केले को डाल देना है। मसाले के साथ हमें केले को थोड़े देर के लिए भूनना है, जिससे मसाले का जो फ्लेवर है केले के अंदर तक आ जाएंगे और सब्जी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगेंगे खाने में। क्योंकि जितने अच्छे से आप मसाले को भूनिएगा और सब्जी को भूनिएगा उतना ही टेस्टी आपका सब्जी बनकर तैयार होता है। थोड़े थोड़े देर में हमें इसे चला लेना है। हमें इसे लगभग एक से डेढ़ मिनट के लिए भूनना है। इतने देर में ये अच्छे से भून जाते हैं। इसे भूनते हुए लगभग डेढ़ मिनट हो चुके हैं, ये भून चुके हैं। अभी हमें इसमें डाल देना है पानी। इसे पकने के लिए हमें इसमें एक गिलास पानी डालना है, लगभग 300 सौ एम एल जितना। इसे हमें ढककर पाँच से छः मिनट के लिए पकने देना है। इतने देर में सब्जी अच्छे से पक जाते हैं। इसे पकते हुए छः मिनट हो चुके हैं। तो देख सकते हैं केले की स्वादिष्ट सब्जी बनकर तैयार है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। आप इसे रोटी, चावल, पूड़ी, पराठे के साथ सर्व करें, सभी को काफ़ी पसंद आएंगे। हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसा लगा, आपके फैमिली वालों को कैसा लगा। Thank you for watching.